Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं एथलेटिक्स इवेंट्स के अंतर्गत throwing इवेंट्स, जिसके अंतर्गत discus throw, hammer throw, shot put and javelin throw आता है, उसमें से मैं Discus Throw के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ MCQs के माध्यम से, जो आपके एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। अब वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पर सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड प्रीवियस ईयर के MCQs भी बताए गए हैं और चैप्टर वाइज MCQs भी बताए गए हैं। तो चैनल को पूरी तरीके से विजिट कीजिए, तभी आपको समझ में आएगा। तो आज के वीडियो पर चलते हैं। तो Discus Throw के बारे में क्वेश्चन है, डिस्कस का भार पुरुष वर्ग के लिए कितना होता है? जैसे कि डिस्कस देख रहे हैं, इसका भार पुरुष वर्ग के लिए दो केजी होता है। एंड नेक्स्ट है, डिस्कस का भार महिला वर्ग के लिए कितना होता है? तो महिला वर्ग के लिए डिस्कस का भार एक केजी होता है। ठीक है, नेक्स्ट है, डिस्कस के सेक्टर का कोण कितना होता है? दोस्तों जो फेंकने का सेक्टर का कोण होता है और डिस्कस का कितना होता है? चौंतीस दशमलव बानवे अंश। जैसा कि दोस्तों discus throw, hammer throw, shot put, इन तीनों के सेक्टर का कोण चौंतीस बानवे ही होता है, ध्यान में रखिएगा। एंड जो javelin_throw का डिस्कस का javelin_throw के सेक्टर का जो कोण होता है फेंकने का, वो उनतीस अंश होता है। ठीक है, ये सिमिलर जो चीजें हैं उसको ध्यान में रखिएगा, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। नेक्स्ट दोस्तों, Discus Throw के सर्कल का व्यास कितना होता है? जो सर्कल है, जिस गोले से हम डिस्कस को, यानी कि जो तस्तरी होता है उसको हम चक्का होता है उसको फेंकते हैं, उसका व्यास कितना होता है? तो सर्कल का जो व्यास होता है वह होता है 2.50 मीटर। कितना होता है? 2.50 मीटर। ठीक है, एंड दोस्तों Discus Throw को छोड़ करके आपका shot put and hammer throw, इन दोनों के सेक्टर का जो सर्कल का व्यास होता है वह 2.135 होता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों, Discus Throw में रिटर्निंग लाइन की लंबाई कितनी होती है? जैसा कि चित्र में दिख रहा है ये रिटर्निंग लाइन है, तो इसकी लाइन की लंबाई जो होती है 75 सेंटीमीटर होती है। जैसा कि discus throw, shot put, hammer throw, javelin throw, इन तीनों की रिटर्निंग लाइन की जो लंबाई होती है 75 सेंटीमीटर ही होती है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, Discus Throw में रीम की मोटाई कितनी होती है? जो डिस्कस है, फेंकने वाला चक्का है, उसके किनारे किनारे रीम लगा हुआ है, उसकी मोटाई कितनी होती है दोस्तों? जो गोलाकार रीम लगा हुआ है उसकी मोटाई होती है छह एम एम। ठीक है, छह एम एम।
यानी कि मिलीमीटर। नेक्स्ट है दोस्तों, Discus Throw में कैग के सामने का खुला हुआ भाग कितना होता है? जैसा कि जो कैग के अंदर एक ग्राउंड बना होता है, जैसा कि कैग आपको चित्र में दिख रहा है, तो इस कैग के अंदर होता है जो खुला हुआ उसका मुंह होता है, जैसे कि लास्ट में जब जहाँ फेंक फेंका जाता है, खुला हुआ जो ग्राउंड होता है, तो उसका जो खुला हुआ मुंह होता है वो कितना होता है? तो वह छह मीटर होता है। कितना मीटर? छह मीटर होता है उसका खुला हुआ मुंह, ठीक है। नेक्स्ट है Discus Throw में कैग में कितनी भुजाएं होती हैं? तो इसमें लगभग छह भुजाएं होती है। नेक्स्ट है दोस्तों, Discus Throw में कैग में कैग की कम से कम कितनी ऊंचाई होती है? ठीक है, कैग की ऊंचाई कितनी होती है कम से कम? तो चार मीटर। जैसे खुला हुआ मुंह जो होता है छह मीटर, उसकी ऊंचाई चार मीटर, उसमें छह भुजाएं होती हैं। नेक्स्ट है डिस्कस का जो कैग होता है उसका आकार कैसा होता है? जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है, यू आकार का होता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट है डिस्कस के सेक्टर के रिम की मोटाई कितनी होती है? जैसा कि हमने जान लिया है, इसका रिम जो होता है किनारे किनारे जो लगा होता है डिस्कस में यानी चक्का में, उसकी मोटाई छह एम एम होता है। नेक्स्ट है डिस्कस के सेक्टर में रिम कितना ऊपर रहता है? तो जो रिम होता है वह छह एम एम होता है निकला निकला हुआ ऊपर। नेक्स्ट है दोस्तों, डिस्कस का पुरुषों के लिए व्यास कितना होता है? जैसा कि मैंने डिस्कस का जो भार होता है पुरुषों के लिए दो केजी, महिलाओं के लिए एक केजी, एंड उसका जो व्यास होता है वो कितना होता है दोस्तों? तो उसका व्यास होता है 219 से 221 एम एम, ठीक है, पुरुषों के लिए। एंड नेक्स्ट है डिस्कस का महिलाओं के लिए व्यास कितना होता है? तो महिलाओं के लिए व्यास होता है 180 से एक सौ बयासी एम एम, ठीक है। पुरुषों के लिए 219 से 221 एम एम और महिलाओं के लिए 180 से एक सौ बयासी एम एम होता है डिस्कस का व्यास। नेक्स्ट दोस्तों, डिस्कस की बीचों बीच में पुरुषों के लिए कितनी मोटाई होती है? तो यहाँ पे चौवालीस से छियालीस एम एम होता है डिस्कस के बीचों बीच में जो डिस्कस का यानी चक्का का मोटाई होता है चौवालीस से छियालीस एम एम होता है पुरुषों के लिए। एंड नेक्स्ट है डिस्कस के बीचों बीच में महिलाओं के लिए कितनी मोटाई होती है? तो महिलाओं के लिए होता है सैंतीस से उनतालीस एम एम, ठीक है। नेक्स्ट है यदि डिस्कस की स्पर्धा में टाई पड़ जाए तो हो जाए तो निर्णय किस आधार पर लिया जाएगा? यानी डिस्कस हुआ और दो लोगों का सिमिलरी आ गया, यानी सेम सेम टाई हो गया, तो निर्णय किस आधार पर लिया जाएगा? तो निर्णय नेक्स्ट बेस्ट परफॉर्मेंस के आधार पर लिया जाएगा, यानी कि एक और चांस दिया जाएगा, ठीक है, उसमें जो अपना अच्छा परफॉर्मेंस करेगा उसको विजेता माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये था एक छोटा सा वीडियो आपके Discus Throw के बारे में संपूर्ण measurement. इसी के अंतर्गत आपको सभी क्वेश्चंस आते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी तार गोला फेंक यानी कि hammer throw and shot put यानी कि गोला फेंक के बारे में। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, I hope कि आपको सभी समझ में आए होंगे। एंड अपना ओपिनियंस मुझे कमेंट में जरूर दीजिए, जो भी डाउट होगा वो भी कमेंट में जरूर बताइए, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। और बेहतरीन तैयारी के लिए बने रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।